भाइयों बहनों नमस्कार, all India anganwadi news channel में आपका स्वागत है। चैनल से जुड़ने के लिए नीचे दिख रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है, फिर साइड में एक नोटिफिकेशन बेल यानी घंटी बन के आएगी, उस पर जब आप दबाएंगे तो तीन घंटी आपको दिखेंगी, जिनमें सबसे ऊपर आल वाली घंटी आप लोगों को दबा लेनी है।
भाइयों बहनों, आंगनबाड़ी केंद्रों के संचालन के लिए आदेश आ गया है। आज 3 फरवरी है और आज 3 फरवरी से आंगनबाड़ी केंद्र खोलने का आदेश मध्य प्रदेश राज्य में निकाल भी दिया गया है। तो कृपया पूरा वीडियो देख करके जाना, चाहे मानदेय की खबर हो या अन्य अन्य राज्यों से तमाम खबरें हो, पूरा वीडियो देखेंगे तो पता चलेगा इस वीडियो में क्या-क्या खबरें लगी हैं। जिनमें सबसे पहली खबर जो आपको दिखाने जा रहे हैं वो मध्य प्रदेश में निदेशालय से 2 फरवरी को कल आदेश सभी कलेक्टर को मध्य प्रदेश में भेजा गया है और कहा गया है कि कोविड 19 संक्रमण की स्थिति में आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन प्रारंभ करने के लिए। तो अब आंगनबाड़ी केंद्र मध्य प्रदेश में खुल रहे हैं आज 3 फरवरी से। इसमें लिखा भी गया है कि 31 जनवरी तक जो है आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद रखा गया था, यानी स्थगित कर दिया गया था। तो अब वर्तमान में कोविड 19 संक्रमण की अगर स्थिति को देखा जाए तो 3 फरवरी से यानी आज से आंगनबाड़ी केंद्रों का जो संचालन है वो कोविड 19 संक्रमण से बचाव के प्रोटोकॉल का पालन करते हुए प्रारंभ किए जाने की कार्रवाई सुनिश्चित की जाए। तो ये डॉक्टर रामराव भोसले हैं, संचालक है महिला बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश में। 2 फरवरी को कल उन्होंने आदेश भी जारी कर दिया। तो मध्य प्रदेश की जितनी भी आंगनबाड़ी बहनें वीडियो देख रही हैं, आपके वहां आज 3 फरवरी से आंगनबाड़ी केंद्र खुल गए हैं। और उसके अलावा जो बाकी राज्यों की बहनें हैं, आप सब भी देखेगा, हो सकता है कि अगली बार आपके वहां छुट्टियां अब ना हो, आपके यहां भी केंद्र खुल जाए। फिलहाल के लिए आपको बताना चाहेंगे, सबनम बहन आती हैं छतरपुर से और उन्होंने जानकारी ये वाली भेजी थी और उन्होंने एक ये भी कार्यक्रम भेजा है, विदाई समारोह मनाया जा रहा है, यानी रिटायर जो आंगनबाड़ी बहनें हैं उनके लिए। तो उन्होंने एक ये फोटो भी भेजी और बहन ये छतरपुर मध्य प्रदेश से आती है। तो अब चलते हैं आगे और आपको और भी खबरें मैंने कहा है दिखानी इस वीडियो में, मानदेय पर भी चर्चा करेंगे, पूरा वीडियो आप देख करके जरूर जाना। अभी आपको एक आदेश और बीच में दिखाते हैं, विभाग सरकार शिक्षा विभाग की तरफ से आप देखिएगा, ये बिहार सरकार का लेटर है और ये 28 जनवरी 2022 को मुझे लगता है ये जारी किया गया है। और यहां पर आपको सुनकर के काफी हैरानी होगी, ये नशा मुक्ति अभियान को गति देने एवं समाज में जागरूकता पैदा करने के लिए है। और ये कोई जो है इसमें कोई दो राय नहीं है कि कम तमाम अन्य राज्यों में भी इस पर जो है चर्चा पहले हो चुकी है। यानी आंगनबाड़ी बहनों, आप सबको भी नशा मुक्ति अभियान में काम करने के लिए बोला गया था। एक बार आपने सुना था जिसमें कहा गया था कि नशेड़ियों की जो है शराब को आंगनबाड़ी कार्यकर्ती बहनें छुटाएंगी। तो वहीं उसी तरह से ये संजय कुमार अपर मुख्य सचिव शिक्षा विभाग से लेटर उन्होंने जारी किया और शिक्षकों को बोला है कि आप लोग इस काम को करें। कृपया एक बार सुनिए, अगर शिक्षक लोग पढ़ाने की बजाय नशा मुक्ति अभियान करेंगे तो बच्चों को पढ़ाएगा कौन? और अगर शराबी छुड़ानी है तो उससे अच्छा शराब बनाना बंद कर दे सरकार तो ज्यादा बेटर है, बेचना बंद कर दे उस पर लग, जो है कंट्रोल किया जाए, लगाम लगाई जाए तो ज्यादा बेटर है। लेकिन यहां पर जो शराब की दुकानें हैं उनको धड़ल्ले से लाइसेंस जो है बराबर मिलती है और ज्यादा जो है टेंडर मिलते रहते हैं, खोली जाती है, ये सब आम हो रहा है। और यहां पर सरकार कर्मचारियों को ये दिखावा ढिंढोरा पीटने के लिए कहती है नशा मुक्ति अभियान कराओ। इसमें लिखा गया है कि उपयुक्त विषय ऐसी सूचना प्राप्त हो रही है अभी कि जो वहां पर कतिपय लोगों द्वारा चोरी छुपे शराब का सेवन किया जा रहा है, इसका दुष्परिणाम शराब पीने वाले और उनके परिवार पर पड़ रहा है, इसे रोकना अति आवश्यक है। इस संबंध में निर्देश दिया जाता है कि प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय में शिक्षा समिति की बैठक आहूत करके नशा मुक्ति के संदर्भ में आवश्यक जानकारी दी जाए। साथ ही प्राथमिक एवं मध्य विद्यालय, उच्च माध्यमिक विद्यालय, इनके सभी प्रधानाध्यापक, शिक्षक, शिक्षिकाएं, शिक्षक संवक और यहाँ पर शिक्षक सेवक और शिक्षा सेवक वाले, तालीमी मरकज वाले भी और विद्यालय शिक्षा समिति के सदस्य, इनको निर्देश दिया जाए कि चोरी छुपे शराब पीने वाले या उससे आपूर्ति करने वाले लोगों की पहचान करके महानिषेध विभाग के मोबाइल नंबर ये दिया है, इस पर टोल फ्री नंबर ये दिया है, इस पर सूचना दी जाए और सूचना देने वाले की पहचान गोपनीय रखी जाएगी। यह भी सुनिश्चित किया जाए कि विद्यालय अवधि के बाद चोरी छुपे नशा पान करने वाले विद्यालय परिसर का कतई उपयोग ना हो। तो ये सारी चीजें यहां पर संजय कुमार जी के द्वारा कही जा रही। तो खैर आप बताओ कि अगर किसी शराबी को जो चोरी छुपे पीता है, आप उसको अगर तालीम दोगे, बैठ करके उसको समझाओगे, तो आपको वो क्या समझाएगा, क्या कहेगा या क्या करेगा, ये आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। क्योंकि आज के जो है युग में भला आदमी यानी जो ना शराब वगैरह भी सेवन करता हो, उसको भी अगर आप कानूने बताओ, उसको भी अगर कुछ सलाह दो, तब भी वो आपको जो भगा देगा और कहेगा पहले खुद जाकर के कुछ करो, उसके बाद हमको जो है ज्ञान बांटो, यही इंसान कहेगा। और आप जो है एक नशेड़ी, एक शराबी के पास जाकर के उसको तालीमें दोगे, उसको ज्ञान दोगे, तो नशे वाला व्यक्ति आपको क्या देगा, ये आप सोचिए। ये गुड़िया देवी बहन आती है गाजीपुर से और उन्होंने कहा है, आदरणीय सुधांशु भैया नमस्ते, बिहार के नियोजित शिक्षकों को बिहार सरकार द्वारा दारू पीने वाले, दारू बनाने वाले, दारू की खरीद बिक्री करने वाले, इनकी जांच करके मुखबिर करने का शासन से आदेश आया है, आपके संज्ञान हेतु सूचना प्रेषित है। तो आप देख सकते हो इस तरह से अब बहनों को जो है या शिक्षकों को वहां पर मुखबिर बनाया जा रहा है। अभी ये तो लेटर आपने देखा है, तो ये शिक्षा विभाग से तो शिक्षकों के लिए स्पेशल लिखा है। अभी जब वो आपका डीपीओ स्तर से आ जाएगा तो आंगनबाड़ी वर्कर भी इसमें लगा दी जाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ये चीजें हैं। खैर अभियान सही है लेकिन इनके प्रयास गलत हैं। अगर दारू रोकनी है, नशा मुक्ति अभियान को सफल बनाना है, तो दारू बिक्री पर रोक लगाओ, बनने पर रोक लगाओ, ना कि जो है केवल पीने वाले पर रोक के लिए आप कह रहे हो तो कैसे हो जाएगा। इधर देखिएगा गुड्डी बहन आती है शाहजहांपुर से, उन्होंने मानदेय के संबंध में कहा, भैया जी नमस्कार, मानदेय कब तक आने की संभावना है? और ऐसे ही हमारे पास बीसों बहनें मैसेज करती हैं मानदेय के लिए। अब यहां पर मैंने सोचा इस भी जो है समस्या को वीडियो में रख लेते हैं। पिछली बार आपको मैंने बताया था कि चार पांच दिन में मानदेय आने की संभावना है, क्यों और किस आधार पर कि निदेशक मैडम जो है आपकी सारिका मोहन जी, उनके द्वारा कहा गया था कि चार से पांच दिन में मानदेय डाल दिया जाएगा, अगर अगर जो है खाते अपडेट हो जाएंगे तो। तो अभी खाते अपडेट नहीं हुए हैं और लगभग मैंने कुछ बताया था तीस या कुछ के समथिंग आंकड़े थे, इतने खाते अपडेट नहीं है। खाते अपडेट से भी तात्पर्य था, पहले भी एक लेटर भी संबंध में आया था विभाग से, मैंने आपको बताया भी था और दिखाया भी है कि जिसमें कहा गया था ऐसे जो है आ, खाते धारक या ऐसे आंगनबाड़ी कार्यकर्ती बहनें जिनके खाते जो है उन बैंकों में थे जिनका अभी विलय हो गया है एक दूसरी जो है बैंक में, जो मर्ज हो गई एक दूसरे में, तो ऐसी बैंकों जैसे इलाहाबाद बैंक थी इंडियन में मर्ज हो गई, तो इस तरह से जो बैंकें थी उनमें जिनके भी अकाउंट थे उनका जो है वहां पर अपडेट होना है, उनका एफएससी कोड बदल गया है, उनका सब कुछ जो है, इसीलिए उनके जो अकाउंट में दिक्कतें हैं। तो अब उनका लगेगा तभी शायद सबका इकट्ठा डलेगा, एक तो समस्या ये हो सकती है। तो यहां पर इस बारे में आपको पहले जानकारी दी गई थी कि खाते अपडेट होने हैं, इतने खाते अपडेट नहीं है, और आदेश के बारे में पहले ही बता दिया था कि यहां पर जो है क्या समस्या है, जो एक दूसरे में बैंक के मर्ज हुई है उनके खाते अपडेट हो रहे हैं और इसीलिए जो है बाकी सबको भी परेशानियां उठानी पड़ रही हैं। खैर इसकी मंशा विभाग की कुछ भी हो इसके पीछे वो एक अलग बात है, लेकिन जो जानकारी निकल के आई थी वो यही थी और अभी खाते अपडेट नहीं है, जैसे ही होंगे वैसे ही मानदेय आएगा। और कब होंगे ये सवाल काफी लोग करेंगे क्योंकि वो नहीं समझेंगे, इस इस जो हमने जानकारी दी इस जानकारी से खुद के सेंस नहीं लगा पाएंगे और वो ये भी कहेंगे कि वो कब तक हो जाएगा। तो भैया वो कब तक होगा ये हम नहीं जान सकते, क्योंकि हर जिले में कहां कहां किसका क्या होना है ये वही लोग जान सकते हैं और वहां के अधिकारी जान सकते हैं कि उन्होंने कितना काम किया है और कब तक जो चीजें निदेशालय में फीड हो पाएंगी। तो यहां पर नीलम सिंह बहन आती है शाहजहांपुर से, उन्होंने पोषण ट्रैकर को लेकर के समस्या बताई है कि बच्चे दिखाई नहीं दे रहे हैं और आगे कोई कार्यक्रम दिखाई नहीं दे रहा है, भैया जी अगर कोई जानकारी हो तो इस विषय में जानकारी दे। तो पहले भी आपको बताया था कि इकतीस जनवरी तक तो नोटिस ही पोषण ट्रैकर पर आ गया था नोटिफिकेशन के लिए कि आपका जो है ये जो पोषण ट्रैकर है उस पर मेंटेनेंस चल रहा है और वो ऑटोमेटिक जो हो सकता है सही हो जाए। हमेशा की तरह पहले भी बच्चे आते थे चले जाते थे यानी गायब हो जाते थे, तो वो समस्या आपकी रेगुलर वाली है पहले की, और हो सकता है आने वाले वक्त में अपने आप वो ऑटोमेटिक सही हो जाए। तो उसके लिए भी आप लोगों को बस इंतजार करने की जरूरत है। और इधर गुलशन बहन आती है बदायूं से, उन्होंने अपने वहां से किए चारपाई की फोटो भेजी और लिखा है उन्होंने, औरंगाबाद से आती है सुधांशु भैया ये चारपाई मैंने अपने हाथों से बुनी है और इस चारपाई में हमारे बच्चे के सबके नाम पड़े हुए हैं, तो अगर ये चारपाई आपको अच्छी लगे तो बताना। तो भाई चारपाई तो अच्छी है, आ, ये मतलब धागे टाइप से आपने बनाई है मुझे लगता है, तो जो सोने वगैरह में भी कोई दिक्कत नहीं होगी। फिलहाल के लिए नाम लिखे हैं तो अच्छी बात है आपके लिए, ये प्रशंसा की बात है, लेकिन हर किसी को भाई क्या ये पसंद आएगा तो खुद से सोचिए। इधर देखिएगा यहाँ पर मुरैना वगैरह में आ, महिला बाल विकास विभाग की तरफ से कि लेटर जारी किया गया है एक फरवरी को, तो यानी एक फरवरी को अभी परसों लेटर ये निकला है। इस लेटर के मुताबिक कहा जा रहा है कि संचालनालय महिला बाल विकास भोपाल के पत्र संख्या दी है पंद्रह जनवरी, जिला कार्यक्रम अधिकारी बाल विकास जिला मुरैना के पत्र दिया गया है सत्रह जनवरी। इसके पालन में वर्तमान में कोविड नाइन्टीन संक्रमण की स्थिति को देखते हुए आंगनबाड़ी केंद्रों का जो संचालन है वो इकतीस जनवरी तक स्थगित किया गया था। इस अवधि में गर्म पके भोजन के स्थान पर पूर्व निर्देशानुसार रेडी टू ईट पूरक पोषाहार का वितरण किया जाएगा तथा टेक होम राशन पात्र हितग्राहियों को उनके घर घर उपलब्ध कराया जाएगा। इसके अतिरिक्त आंगनबाड़ी केंद्र पर उपलब्ध कराई जाने वाली आवश्यक सेवाएं यथावत जारी रहेंगी। नीचे दिया था कि एक फरवरी को शासन द्वारा उपरोक्त अवस्था के संबंध में कोई आगामी आदेश दिए गए हैं। प्रभारी जिला कार्यक्रम अधिकारी जिला मुरैना द्वारा किए गए मौखिक निर्देश के पालन में एवं माननीय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिए गए निर्देश एक भी दिन आंगनबाड़ी केंद्रों के हितग्राहियों को खाने से वंचित नहीं रखा जाए, इसके पालन में पांच दिन के लिए आंगनबाड़ी केंद्रों पर रेडी टू ईट वितरण का आदेश दिया जाता है। तो जिला जो यहाँ पर परियोजना अधिकारी हैं मुरैना के, उन्होंने एक ये आदेश कितना अच्छा जारी किया है। अब इसको देख करके बाकी के जो राज्य में जहां जहां रेडी टू ईट या कुछ भी ऐसा है जो बच्चों के खाने पीने के लिए नहीं मिल रहा है, स्कूल खोल दिए जाते हैं और दोपहर के नाश्ते या भोजन के लिए व्यवस्था नहीं करता विभाग, तो उनके लिए जो है एक जो है उनके मुंह पर कालिक जैसा लगता है। क्योंकि यहां पर उनका कहना है कि आपके माननीय सर्वोच्च न्यायालय का आदेश था, उन्हीं के द्वारा निर्देश थे कि एक भी दिन आंगनबाड़ी केंद्रों के हितग्राहियों को खाने से वंचित नहीं रखा जाए। अब आप सोचो, और हमारे उत्तर प्रदेश या अन्य राज्यों में जहां कहीं आंगनबाड़ी केंद्र पिछली बार खुले थे आपने देखा था, तो उसमें दोपहर में खाने के लिए बंदोबस्ती विभाग ने अभी तक नहीं किया था। अब तो बंद चल रहे थे, हो सकता है अब वो भी खुल जाए। अभी तो शायद छह तक या कितनी तारीख तक बंद थे, पिछले आदेश में आपको मैंने उसके बारे में दिखाया था। ये रेणु बहन आती है मुरैना से, और मध्य प्रदेश में तो आंगनबाड़ी केंद्र आज से खुल ही गए हैं। प्रतिमा बहन आती है वाराणसी से, और इनके अलावा ये आती है सरोज सिंह बहन गाजियाबाद से, ये आती है सारिका बहन सिद्धार्थनगर से, और ये आती है सरला रानी बहन बिजनौर से। इनके अलावा रीता मौर्य बहन अयोध्या से आती हैं, और ये सुधा बहन सिद्धार्थनगर से आती हैं, और लास्ट में ये है सोनी बहन जो शाहजहांपुर से आती हैं। और आज वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं और अगले वीडियो में आपको मिलेंगे। फिलहाल के लिए इस वीडियो में जो आप लोगों ने देखा वो आपको कैसा लगा, कई आदेश आपने देखे, और रही बात मानदेय की, तो उसके लिए भाई आपको बस धैर्य बना करके रखना ही होगा, क्योंकि ये जो बैंकों का विलय था एक दूसरे में जो मर्ज हुई थी, उसके वजह से खाते अपडेट हो रहे हैं उन लोगों के, उनका एफएससी कोड, उनका बैंक अकाउंट सब कुछ पूरा जो है लगाया जा रहा है निदेशालय में, ताकि उनका पैसा आए। तो इसलिए जो है यहाँ पर दिक्कत आ रही है, और आप लोगों को इसके बारे में धैर्य बना के जो है रखना चाहिए। और उम्मीद यही करते हैं, और हम भी चाहते हैं कि जल्द से जल्द जो है जिलों के जो भी अधिकारी हैं, जिन जो जिम्मेदार, जिन पर जिम्मेदारी है, वो अपना इस जिम्मेदारी को निभाएं और खाते अपडेट करें, ताकि बाकी बहनों को भी उनका पैसा मिल पाए, क्योंकि तीन महीने होने जा रहे हैं और अभी तक ये अपडेट ही नहीं कर पाए। तो ये एक बड़े शर्म की बात है हमारे विभाग के लिए भी, क्योंकि ये जो अपडेट होना था और विलय कोई आज ही नहीं हुआ है, काफी पहले हुआ है, तो इनको जल्द से जल्द जो है कराया जाए। और इतना लंबा काम नहीं है जो इतना समय उसमें लग रहा है, दो दो तीन तीन महीने से मानदेय अटका पड़ा है। केवल इसके लिए ये कहना कि खाते अपडेट नहीं है, तीन महीने से मानदेय नहीं आया, तो ये विभाग के मुंह पर जो है एक बड़ा तमाचा जैसा है, क्योंकि यहां पर यह शर्मसार करने वाली बात है। तीन तीन महीने में क्या विभागीय अधिकारी जो है खाते भी अपडेट नहीं कर पाते हैं क्या? इतना जो है।